अगर सेन की बाउली आने के लिए हम बाराख हमबा मैट्रो स्टेचन पूतरें यहाँ पर यह चोटे वाले समोसे मिल रहे हैं 20 रुपे के च्छी और यह बहुत ही टेस्टी हैं यहाँ पर सभी बैठके खा रहे हैं ऑफिस से आके लोग मैट्रो से निकल के सभी बैठके खा र हाते हैं अठ के टेस्ट अच्छा है कि वह अच्छी बहुत आफके रिखें तो मिलनएं भुत आरह वे अधार है इंट्यू वेट उक्तिन सही तो यह तो इननों नहीं कोल्रींग लगा रखी हैleiए तो इनिवसे समासा लो और लुगा वेए फिर रिवह राम से बैठki तेस्टी है बारा घंबा पर आने के बाद आप यह समों से जरूर खाए अगरसें की बाउली आने के लिए बहुत ही एजी सा रस्ता है चार नंबर गेट से एकजिट हो राइट से कट है रेड लाइट से और आपको यह हैली लेन दिख जाएगा यह हैली लेन साइन है बाउली के बाद कोई भी सवारी लेने की जरूत नहीं है हम दोनों वाकिन आया मुश्किल से पांच मिनट भी नहीं लगे और हम यहां पहुच गए हैं सूर्य उदे से सूर्यास तक है तो टाइमिंग विंटर और समर्स का सूर्य पर डिपेंड करता है यहां का और अगर सेंकी पहले जितनी बार मैं यहां पर आई हूँ तो अगर सेंकी बाउली में कभी पानी नहीं देखा था मैंने बड़ इस बार यहां पर इसमें पानी भर गया है तो इसके कुएं तक तो हम नहीं जा पाई हैं लोग यहां शांती से बैठके सिर्फ सामने बैठे हुआ हैं और दे यहां आसपास खाने के लिए आपको कुछ भी नहीं मिलेगा आसपास यहां पर कोई ऐसा एक छोड़ी सी स्टॉल भी नहीं है ना कोई बड़ी शॉप है डॉमिनो पिज़ा बर्गर यहां कुछ भी नहीं मिलेगा दूर दूर तक तो जब भी आप आए अपने बैग में फोटो सेशन के लिए मैं इसको पोज दे रही थी तो यह अभी पने पोज पर पूरी नहीं हो पा रही है डॉली पोज दे यह इसके सबसे यूनीक और सबसे रियल पोज हैं तो आप इसकी बिलकुल भी आडिटिंग पर ना जाए यही रियालिटी इसकी है और यही रियालि सबस्क्राइब करना ना मूले रादे रादे रादे